वेस्ट पंगाल के दार्चलिंग में स्थित, छोटा सा एक टाउन है, जो दार्चलिंग से 30 किलोमेटर की दूरी पर है और इस टाउन का नाम है कुर्से एंग कहा जाता है, वैसे तो ये टाउन देखने में बहुत ही सुंदर है पर जितना ही यह सुंदर है उतना ही यह डरावना भी है यहां पर एक स्कूल है जिसका नाम है Victoria Boys School December से March तक के टाइंग पे ठंड की वज़े से स्कूल बंद हो जाता है तो ऐसा कहा जाता है यहां पर किसी की चलने की आहट सुनाई देती है बच्चों के खेलने की किलकिलाहट सुनाई देती है, इतना ही नहीं, यहां पर जो सबसे जादा हॉंटिड मैन फेमस है, वो है सरकटी लाश, वो अक्सार आपको रोडों पे घुंता हुए दिखाई दे जाएगी, अंग्रेजी में कर्ज गुर श्राप कहा जाता है, तो ऐसा मानने तरह यह है कि यह इलाका श्रापित है, यह स्कूल भी श्रापित है, इस पर बुरी शक्तियों का प्रभाव है, हाला कि इसको बसाने वाले अंग्रेज थे, इसे लेकर काफी सारी कहानिया प्रचलीत है, तो एक दो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहूंगी, एक कपल था, तो उनके पैरेंट्स ने उनने लोकली घूमते हैं देख लिया था, तो पैरेंट्स ने वार्निंग दे दी, तो उन्होंने अब क्या किया कि जंगलों में मिलना शुरू कर दिया, तो वो अकसर इस जंगल की तरफ चले जाया करते थे, क्योंकि यहां पर किसी क इन जंगलों में हम आत हो जाते हैं, पर यह जंगल थोड़ा खतरनाक है, हमें अवाइड करना चाहिए, अब लड़के को थोड़ा चुल लग गई, उसने बोला कि है, ऐसा है, भूत-भूत कुछ नहीं होता, चला, आज में तेरा वहम दूर करता हूँ, अब वो लड़का आपने स्कूटी पे बिठा के लड़की को अंदर की तरफ ले गया, अब जैसे ही वो बहुत जादा घने जंगलों में गए, उनका फोन काम करना बंद हो गया, अब वो और अंदर जाता रहा, तो लड़के ने लड़की को बोला कि यह तो एक आहम सी बात है, क्योंकि जंग काफी सारी सडके तूटी होई है, क्योंकि यहां पर कोई आता जाता नहीं है, तो सरकार इन सडकों की तरफ उतना ध्यान भी नहीं देती, अब क्या था, कि उनकी स्कूटी खराब होगी, अब जैसे स्कूटी खराब होगी, तो लड़की को थोड़ा डर लगना शुरू तो काफी कोशिश है करने लगे, बट वो स्कूटी स्टार्ट नहीं है, थोड़ी दूर तक आये, धक्का मार के, अब सफेद कपड़ों में उन्हें एक सक्ष दिखाई लिया, तो सक्ष ने उनकों बोला कि तुम इन जंगलों में क्या कर रहे हो, उन्होंने बोला हम तो या अब वो सफेद आत्मी बोलता है कि मुझे भूक लगे, मुझे कुछ मीठा खाना है, तो लड़की थोड़ा डर गई, अब उसके दिमाग पर तो अल्रडी चल रहा था कि कुछ तो भी गड़़ है यहां पर, अब लड़की ने बोला कि जंगल में इनसान को अगर भूक तो आप मेरे साथ नीचे चलो, मैं आपको में ठाई खेला दूँ गया, तो आदमी बोलता है, मुझे अभी खानी है, तो भाई उस पॉइंट पर लड़का थोड़ा सा डर गया, लड़के ने बोला, नहीं नहीं हमारे पस कोई मिठाई नहीं है, आप हमें छोड़ दो, वै क्या देखते हैं कि वो इंसान वापस दुबारे उनके सामने आ गया, तो भाई ये पॉइंट पे दोनों थोड़ा घबरा गये, हाला कि लड़के ने थोड़ा हिम्मत से काम लिया, और पूछा, कि आप तो अभी उपर की तरफ गए थे, तो वापस आप नीचे कहां से आ ग कि पता नहीं क्या हुआ, दोनों विरोश हो गए, और दो-चार घंटे बाद उन्हें होश आया, फिर वापने स्कूपी लेके नीचे पहुचे, वैसे तो हम लोगों की कही सुनी बातों पर विश्वास नहीं करते, और जब चीजे हमारे सामने होती है ना, और हमारे उपर बीखती है, तब मैं पता चल जाता है, कि हाँ, लोगों ने सही कहा था, तो अगर आप उस जगह पर होते, तो आपको क्या फील होता, कि हाँ, सच में इस सरकटा आदमी कोई आदमी नहीं, बलकि भूत था, हाँ, अगर मैं भी उस जगह होती, तो मैं इस इंसान को आदमी न नहीं, ये तो मैं कहा नहीं सकती, तो इस जंगल को लेकर इस तरह की बहुत सारी कहानिया प्रजलीता है, जो लोगों के साथ बीती है, तो फिलाल मैं आपको एक छोटी सी चीज बताना चाहूंगी, कि अभी थोड़ा टाइम पहले दिले के चार दोस्त वहाँ घूमने के ल तो उन्होंने गाड से बिना पूछे, स्कूल के पिछली दिवार से गेट जम करके स्कूल के अंदर पहुच गए, अब जैसे ही वो गेट पे पहुचे तो उन्हें थोड़ा अजीब सा फील हुआ, बट उन्होंने एग्नोर किया, अवाइड किया, और वो अंदर की तरफ थे तो दोस पीछे की तरफ चुप गए और दोस आगे चलते रहे, तो पीछे वारे दोस्तों ने आगे वाले दोस्तों परांक किया, कि अन्को हम डराते है, इना पता चल जाएगा, कि यहां आने का क्या नतीज है, उन्होंने मजांक में प्रांक किया, आगे दोस डर गए, ड़ने के बाद उन्होंने अब चारों ने डिसाइड किया कि चलियार आप बहुत हो गया, अब निकलते हैं यहां से, अब जैसे वो निकलने लगे तो उन्होंने देखा कि पीछे वाले दो दोस्त है यह नहीं पीछे अक्चली, उसके बाद उन्होंने पूरे स्कूल में ढू तो यह जो एक्सपीरियंस उन दोस्तों के साथ हुआ था यह बिल्कुल रियल एक्सपीरियंस हुआ था, वैसे तो यह स्कूल रणिंग है, यहां पर बच्चे आते हैं, पढ़ते भी हैं, और दिसम्बर से अपर तक ही स्कूल बंद हो जाता है, क्योंकि बहुत जादा कोल्ड होता है, ठंड परते हैं, क्योंकि यह जंगल के बीच में स्कूल है, पहाडों से घिरा हुआ है, तो ऐसे में स्कूल को बंद कर दिया जाता है, बट स्कूल बंद होने के बाद भी यहां पर ऐसी अजीवजीब चीजों का होना एक आमसी बात है, इस जंगल में बीते इस तर यृचूबर्स ने इस जगह को एक्स्टोर किया, और एक्स्टोर करने के बाद उन्होंने पाया, यहां पर एक स्केरी सा बड़ा सा घर है अब इस घर को देखने के बाद ये तो पता चलता है कि ये घर काफी हजार साल पुराना है अब यहां पर भूतिया activities के चलते जंगलों की वज़े से मालिक ने ये घर छोड़ दिया यानि कि कुछ तो भी ऐसा हुआ होगा कोई भी अपना घर ऐसे ही ही होगा ओर हां ये पूरा घर इतनी पूरी तरह से डामेज हो चुक है कि घर की दिवारों तक पर भी घासे हुच चुकी है काई लग चुके है ना तो आप यहां की स्टेफ्स पे चड़ सकते हो और ना ही यहां की च्छत पर जा सकते हो कुछ इस घर का कुछ जाता המס़ें क तो उस जगह को छोड़ के हमें मुफ आन करना चाहिए क्योंकि इस तरह के घर तो सौ बन सकते हैं बट लाइफ एक ही मिली है थोड़ा ध्यान रखना